बांग्लादेश में हैवानियत की हदें पार, कोई लूट रहा है तो कोई मार रहा है। परिवार के परिवार मारे काटे जा रहे हैं। हिंदू परिवारों को कर रहे हैं ढूंढ ढूंढ के खत्म। बीस नेताओं को परिजनों सहित उतारा मौत के घाट। देखिए बांग्लादेश में हो रही दरिंदगी का खौफनाक चेहरा। इन्हें इंसान समझने की भूल ना करें। इंसान के भेष में बांग्लादेश की सड़कों पर हैवान घूम रहे हैं। ये हैवान ना बच्चे देख रहे हैं ना महिलाएं, सिर्फ कत्लेआम ही इनका मकसद है। इनके सिर पर सिर्फ खून सवार है और पूरा विश्व बांग्लादेश के ऐसे हालात देखकर स्तब्ध है। हिंसा की आग में झुलस रहे बांग्लादेश में बीते कई दिनों से लगातार चिंताजनक खबरें सामने आ रही हैं। छात्रों के विरोध से निकली चिंगारी से देश जल रहा है। इस बीच व्यापक पैमाने पर हिंसा अभी भी जारी है। इस बीच Sheikh Hasina की पार्टी आवाम लीग के बीस नेताओं के शव बरामद किए गए हैं। प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देकर भारत पहुंची Sheikh Hasina की पार्टी अवामी लीग के नेताओं को उपद्रवियों के गुस्से का सामना करना पड़ रहा है। अवामी लीग के बीस नेताओं के शव बरामद हुए हैं। इन नेताओं के परिवारों के सदस्यों के भी शव वहां मिले हैं। पार्टी के कई नेताओं और कार्यकर्ताओं के घरों और व्यापारिक प्रतिष्ठानों में तोड़फोड़ और लूटपाट की जा रही है। बांग्लादेश के सतखीरा में हुई हिंसा में दस लोगों की मौत हुई, जबकि कमिला में ग्यारह लोगों की जान चली गई। जबकि बांग्लादेश के पूर्व काउंसलर मोहम्मद शाह आलम के तीन मंजिला घर को दंगाइयों ने आग के हवाले कर दिया है, जिसमें छह लोगों की मौत हो गई। बांग्लादेश के फेमस सिंगर राहुल आनंद का ढाका के धानमंडी में एक सौ चालीस साल पुराना घर उपद्रवियों ने फूंक दिया है। बता दें कि आनंद का यह घर जीवंत सांस्कृतिक केंद्र हुआ करता था। उपद्रवियों ने इसे जलाने से पहले घर में लूटपाट भी की। तख्ता पलट और Sheikh Hasina के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देकर देश छोड़कर भाग खड़े होने के बाद उनकी पूर्व कैबिनेट के मंत्रियों पर एक एक कर गाज गिरनी शुरू हो गई है। बांग्लादेश के पूर्व विदेश मंत्री हसन महमूद को ढाका एयरपोर्ट से हिरासत में ले लिया गया। वे भारत आने के लिए फ्लाइट लेने गए थे, तभी उन्हें हिरासत में ले लिया गया था। बांग्लादेश में तख्तापलट से पहले ही Sheikh Hasina की अवामी लीग पार्टी के कई शीर्ष नेताओं और पूर्व कैबिनेट मंत्री देश छोड़ चुके हैं। अवामी लीग के महासचिव और सड़क परिवहन मंत्री अब्दुल क्वादर रात को ही देश छोड़कर फरार हो गए थे। इसके साथ ही हसीना के इस्तीफे से पहले ही उनकी सरकार में मंत्री रहे अनिसुल हक देश छोड़कर किसी अज्ञात स्थान पर चले गए थे। बांग्लादेश में तख्तापलट के बाद से बड़े पैमाने पर हिंसा जारी है। इस बीच देश के सत्ताईस जिलों में हिंदुओं पर हमले की खबरें हैं। कहा जा रहा है कि बड़े पैमाने पर मंदिरों को भी निशाना बनाया जा रहा है।
बांग्लादेश के जमात इस्लामी ने यह स्वीकार किया है कि बांग्लादेश में Sheikh Hasina के इस्तीफे के बाद अल्पसंख्यकों को निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने ये भी स्वीकार किया कि हिंदू मंदिरों को भी निशाना बनाया जा रहा है। इंसानियत को शर्मसार कर रहे बांग्लादेश के हालात पूरे विश्व के लिए चिंताजनक हैं। पूर्व पीएम Sheikh Hasina की लापरवाही कहें या अनदेखी, जिसकी आग में आज बांग्लादेश जल रहा है। समय रहते इसे शुरू होने से पहले रोका जा सकता था, पर ऐसा ना हो सका। उम्मीद करते हैं अब इस नरसंहार पर रोक लगे, लेकिन हालात सुधारेगा कौन, ये भी बड़ा सवाल है। भारत सरकार इस मामले में कोई बड़ा कदम उठाएगी, ये भी बड़ा सवाल है। इंसानियत के लिए ही सही, पर सब कंट्रोल होना बेहद जरूरी है। आखिर किसी को तो स्टैंड लेना ही होगा। उम्मीद है बांग्लादेश में भड़की आग जल्द शांत होगी। पत्रिका के लिए कृपाशंकर शर्मा की रिपोर्ट।